तो भाई तुम्हारी ज़िंदगी बात कर रहा हूँ, जिसने लिखा है ये प्रॉब्लम अपनी चार्ट में वापस रिपीट करने वाला हूँ। I was there whenever she needed someone to talk to. बात करी हमने ऑलरेडी। मेरा सिंपल क्वेश्चन है तुमसे दोस्त, वेन एवर वाई तुम्हारी ज़िंदगी में कुछ नहीं है दोस्त करने को? Whenever she needed someone to talk to, भाई क्यों क्यों थे अवेलेबल? आई वाज देयर। मतलब किस लेवल की अजीब ही लेवल का ऑब्सेशन है तुम्हारे दिमाग में भाई, इस इंसान की ज़िंदगी में मैं इस लेवल में इसको सर्व करने वाला हूँ कि जब भी इसको ज़रूरत है मुझे होना ही होना पड़ेगा, वरना मेरा प्यार गलत है। मतलब वो इंसान के पास ज़िंदगी में चीज़ें नहीं हो सकती, मतलब आप नहीं नहीं कह सकते, नहीं कहने कह दूँगा तो ये लड़की चली जाएगी, ये डर है। भाई आने वाली ज़िंदगी में मैं एक सिंपल बात कहना चाहूँगा, समझो कि तुम्हारी लाइफ में भी कुछ चीज़ें हैं जिनकी अपनी वैल्यू है और दूसरा इंसान एक्चुअली में समझता है वो चीज़, और दूसरे इंसान को भी एक इंपॉर्टेंस फील कराओ अपनी, यानी कि भाई मेरी लाइफ में भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जब तक ये बात उसको जतेगी नहीं तब तक वो तुम्हें कैसे सीरियसली लेगा। तुम खुद अपनी वैल्यू की धज्जियाँ उड़ा दे रहे हो इंसान के सामने कि भाई मेरे पास कुछ नहीं है करने को, जब भी तुम्हें ज़रूरत है मैं खाली बैठा हूँ, अवेलेबल हूँ पूरा। वो इंसान क्यों उसको रिस्पेक्ट करने के तुमने रीजन ही छीन लिया उससे? किसको ये अट्रैक्टिव लगता है? I don't understand from from just a point of view of तुम एक विमेन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी सोचा, एक सिंपल इंसान के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो, how is this an attractive feature कि इंसान एक डोरमैन की तरह या एक ऐसे इंसान की तरह जिसको मैंने सर्विस पे रख रखा है सिर्फ मेरे को सर्व करने के लिए। तो एक शॉफर हो गया, डोरमैन हो गया, कोई सर्विसमैन हो गया, कोई भी इंसान को जिसको मैंने एम्प्लॉय कर रखा है, ये वैसे एक्ट नहीं कर रहा। हाउ इज दैट समथिंग जो कि मेरे को टर्न ऑन करेगा मेंटली कि वाओ, वो टर्न ऑन करेगा। फिर मे बी चीज़ें जिनको देख के मुझे लगता है कि हाँ ये इंसान की लाइफ में थिंग्स आर हैपनिंग, इसकी लाइफ में प्रायोरिटीज़ हैं, इसकी लाइफ में कुछ सॉर्टेड चीज़ें हैं, इसकी लाइफ में चीज़ें ऑर्गेनाइज्ड हैं, अपनी चीज़ों को अपनी ज़िंदगी में जो करना चाहता है, जो चीज़ें इस इंसान को बनाएँगी बड़ा, वो उसको वैल्यू देता है। वाह, मे बी मैं इस इंसान की लाइफ में मैं भी चाहूँगी इन्वेस्ट करना, यानी कि मैं चाहूँगी इसके साथ एक रिलेशनशिप स्टार्ट करना, because you know he is got his life in his hand, control में है अपनी ज़िंदगी के। I told her stories during the night, I don't see any problem in that, ठीक है। Read her poems, still fine, okay, things were going fine, but all of a sudden things started breaking down and falling apart. यहाँ पे एक बहुत तगड़े लेवल का बिहेवियर है, फिर एक्शन है जो तुमने कंप्लीटली स्किप मार दिया, यानी कि तुम एक लेवल पे तुम ये कह रहे हो भाई ऑल ऑफ अ सडन तुम कुछ चीज़ों को इतना ज़्यादा कर गए कि वो एक साइको लेवल पे हो गया, वो लड़की ने कहा भैया मैं निकल रही यहाँ से, अब ये टॉक्सिक हो रहा है। समझ रहे हो तुम? क्योंकि एक चीज़ समझो, मैडनेस या किसी भी तरह का कंपल्सिव बिहेवियर एक कंसिस्टेंट पैटर्न में नहीं चलता ना, वो चलेगा प्रोग्रेसिव फैशन में, यानी कि वो बढ़ता चला जाएगा धीरे धीरे। आज पाँच है, हो सकता है पाँच तक वो ठीक थी, यानी फाइव में I am there whenever you need me, I told her stories about the night, read her poems, वहाँ तक वो ठीक थी। फाइव पॉइंट फाइव हुआ, हो सकता है मे बी उसको लग रहा हो कि हाँ ज़्यादा हो रहा है, छः हो गया, सिक्स पॉइंट फाइव पे फिर उसको लगा okay thing started breaking down, छः पॉइंट फाइव पे आया जहाँ पे तुम कंट्रोल करने के चक्कर में तुम डबल डाउन करोगे साइको में। ये भी तो समझो, तुमने थोड़ी सीखा कि मुझे जब इस चीज़ में अगर लग रहा है उस इंसान को कि यहाँ थोड़ा ज़्यादा हो रहा है तो मुझे बैकअप करना है।
I have to back down कि यहाँ पे या फिर मैं पीछे हो जाता हूँ कि भाई ओके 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 ज़्यादा हो रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं, टेक योर स्पेस। तुम कहोगे ओ शिट, इस सिचुएशन खराब हो रही है, मुझे इसको अब और कंट्रोल करना है, तो मुझे और इमोशंस देने हैं। तुम 6.5 से 10.5 ले जाओगे। सोल्यूशन भाई इसका, तुम्हारी उम्र भाई मुझे नहीं पता क्या है, you are kid I am assuming, right? तुमने लिखा है यहाँ पे एग्जाम्स आ रहे हैं, can't concentrate, feel bad and I miss her. पहली चीज़ भाई, accept that you took an L. लड़के हो, लड़कियाँ हैं, दुनिया में हम सब इस उम्र में, जो तुम्हारी उम्र है दोस्त, दुनिया में हर कोई इंसान ने एल लिया है। ये एक राइट ऑफ पैसेज है व्हाट यू गोइंग थ्रू, तो उसमें परेशानी वाली बात नहीं है। तुम्हें जो हेल्प जितनी मिल रही है दुनिया में, मैं जो अभी इतने सारे पर्सपेक्टिव दिए, हज़ारों लोग हैं जिनको तो ये कुछ भी नहीं मिलता और वो रिपीट करते रहते हैं। मैं छोटे, मुझे याद है मेरे कुछ दोस्त थे जो कि ऐसे पैटर्न, आई एम अज्यूमिंग उनके थे, क्योंकि वो खुल के लड़का दूसरे दोस्तों को थोड़ी बताता है क्या है, वो हर रिलेशनशिप में रिपीट करते रहे ऐसे पैटर्न्स। मतलब अलग ही लेवल के साइको की तरह घुस गए इंसान के, बिल्कुल घुसी का सब इंसान, हर लड़की ने उसको छोड़ा एंड में, लाइक गर्लफ्रेंड बनने के बाद उन्होंने छोड़ा, क्योंकि वो इतना ज़्यादा लोग देखते हैं ना, कुछ पगला ही जाते हैं कि वो टॉक्सिक हो जाता है इंसान के लिए कि भाई इतना मैं हैंडल कर ही नहीं सकती, मेरी वेवलेंथ ही नहीं है रिस्पॉन्ड करने की इमोशनली इतना ज़्यादा कि तुम इतने सीरियस हो गए इतने कम टाइम में। इमेजिन करो एक इंसान तुम्हें पहले दिन मिलता है और तुम कहते हो कैसे हो, क्या चल रहा है, ओ आई लाइक यू, तुम कहते हो ओके, सेकंड डे वो आता है, कहता है मैं तुमसे शादी कर रहा हूँ। कैसे इंसान रिस्पॉन्ड कर सकता है? तो ऐसे समझो तुमको एडजस्ट करना पड़ेगा और वो सीखने के लिए ऐसे एक्सपीरियंसेस ज़रूरी होते हैं दोस्त। जहाँ तक एग्जाम की बात है, मैं एक बात बताऊंगा भाई, वो ज़िंदगी है, यानी कि वो लाइफ है, उसका एक लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट है। दूसरा एक है यहाँ पे तुम्हारा ये चीज़ प्यार। प्यार एक रेपिटेटिव एंटिटी है इन द सेंस कि इसको तुम कितनी बार रिपीट कर सकते हो। 40 तक तुम्हें आराम से तुम रिपीट कर सकते हो। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि 40 तक करो, मैं एक बात कह रहा हूँ, लेट्स जैसे तुम 40 में कुछ भी लोगों के ज़िंदगी में डिवोर्स हो जाते हैं, यू नो सेपरेशन हो जाते हैं, किसी की डेथ हो गई पार्टनर की, हज़ारों चीज़ें हैं। तुम्हें लगता है लोगों को फिर से नहीं मिलता पार्टनर? कितने लोगों को प्यार एक्चुअल में हो सकता है 45 में मिले, किसी हो सकता है इंसान को प्यार मिले 55 में। दुनिया की बात कर रहा हूँ 5 सेकंड के लिए। हम अब एक ऐसी जगह जा रहे हैं जहाँ पे दुनिया इतनी ओपन माइंडेड और इतनी फ्री हो गई है कि हम एक दूसरे को जज करके बांध नहीं रहे, राइट, जो कि करना भी नहीं चाहिए। हम फ्री हैं। तो ऐसे सोचो, प्यार की कोई वो नहीं है कि आपको अभी चाहिए, अभी ना मिला तो आपकी ज़िंदगी अधूरी है। और मुझे नहीं पता दोस्त तुम्हारा एग्ज़ाम भी कौन सा है। एग्ज़ाम्स में भी इतना ज़्यादा फंसो मत कि तुम्हारी लाइफ में अगर तुम्हें एग्ज़ाम क्लियर नहीं किया तो मैं परेशान हो रहा हूँ, मैं पागल हो रहा हूँ, यानी कि मैं ही मेरी तरफ लड़की की प्रॉब्लम चल रही है वो सॉल्व नहीं हुई है और ये एग्ज़ाम आ रहा है और ये एग्ज़ाम बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मेरी ज़िंदगी बदल देगा। कोई एग्ज़ाम ऐसा नहीं है जो तुम्हारी ज़िंदगी बदलने वाला है। ज़िंदगी कोई एग्ज़ाम देने के लिए नहीं है ही नहीं। एग्ज़ाम्स इंसानों ने बनाए हैं, ज़िंदगी इंसानों से बड़ी चीज़ है।
समझ रहे हो? कोई ज़िंदगी में एग्ज़ाम इतना बड़ा नहीं है कि वो तुम्हारी ज़िंदगी जिसके चक्कर में तुम कहो कि मेरी ज़िंदगी अब बहुत परेशान वाली बन गई है। इतनी बड़ी हवा भी मत बनाओ मैन मेड चीज़ों को। मेरी बात समझना। पढ़ाई करो इंपॉर्टेंट है, एक हद तक करो। अगर लगता है कि हाँ इस एग्ज़ाम में बहुत बढ़िया है, मेरे मार्क्स नहीं आएँगे, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। दुनिया में हज़ारों एग्ज़ाम इसके बाद आएँगे जिनमें तुम्हें अपॉर्चुनिटी मिलेगी परफॉर्म करने की। वहाँ कर देना। तो प्यार को ऐसे देखो कि प्यार एक ऐसी कोई उम्र में नहीं आया हो जहाँ पे तुम्हें अगर ना मिले तुम मर जाओगे या पागल हो जाओगे, फिर दुनिया बिल्कुल खत्म हो जाएगी। कुछ नहीं होने वाला। बहुत बार मिलेगा, नेक्स्ट इंसान भी आएगा, अभी फिर से प्यार होगा तुम्हें, टेंशन ना लो। एग्ज़ाम को भी ऐसे देखना कि ज़िंदगी में अगर एक लेवल पे स्ट्रेस चल रहा है, और मैं समझ सकता हूँ भाई कि अगर परेशानी क्या होती है, इंसान जूझ रहा है, उसको बुरा लग रहा है, फील हो रहा है, अपने अंदर दिल टूट रहा है, दूसरे लोग समझ नहीं सकते मेरी बातें, मैं अकेला हूँ, उस इंसान से एक आदत बना ली थी तुमने बात करने की, एक इमोशनल अटैचमेंट जोड़ दिया था, अब वो सब चीज़ें एक सेकंड में छिन गई हैं। टाइम लगेगा दोस्त, कोई नहीं कह रहा, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है एग्ज़ाम को लेके उसको एडेड प्रेशर अपने दिमाग में बाँध के अपना इतने लेवल पे अकेला फील करने लग जाओ कि तुम फालतू अपने आप को इमोशनली हर्ट कर रहे हो। रिलैक्स करो। अगर मुझे कुछ भी मानते हो, अपना समझ के बात कह रहा हूँ मैं, इवन तो तुम्हें जानता नहीं हूँ, लेकिन तुमसे मैं वैसी बात नहीं कह रहा जैसे कि एक होता है एडवाइस देना कि बाहरी बाहरी की एडवाइस। ज़िंदगी इतनी भी वो नहीं है कि तुम ये दो जो प्रॉब्लम्स हैं उनको इतना पर्सनली ले लो जो कि तुम्हारी ज़िंदगी को डिफाइन करने लग जाएँ। Both of these problems don't define you, they do not define your life. You, तुम जैसे हैंडल करते हो चीज़ों को, डस। सो मैं कहूँगा इनको लाइटली हैंडल करो, यानी कि I understand the grief, I understand the stress, but दोनों को कभी इतना बड़ा मत बना लेना कि ये ज़िंदगी है। दोनों ही चीज़ें ज़िंदगी नहीं है। समझे दोस्त? पढ़ाई करो, इस एग्ज़ाम के बाद भी बहुत एग्ज़ाम आएँगे, इस इंसान के बाद भी बहुत इंसान आएँगे। That's life.